गुड मॉर्निंग एवरीवन, मैं हूं आरपी धीवर। मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज के इस क्लास में हम लोग इलेवेंथ Agriculture में जो मेजर तीन सब्जेक्ट हैं, पशुपालन, फसल उत्पादन और कृषि विज्ञान के तत्व एवं गणित। तो कृषि विज्ञान के तत्व एवं गणित को पांच इकाइयों में बांटा गया है। तो कृषि भौतिक विज्ञान, कृषि रसायन विज्ञान, कृषि गणित, कृषि जंतु विज्ञान और कृषि वनस्पति विज्ञान, ये पांच भागों में बांटा गया है कृषि विज्ञान के तत्व एवं गणित को। तो इसमें हम लोग भौतिक विज्ञान के अंतर्गत पहला जो अध्याय है कृषि मौसम विज्ञान, इसके बारे में आज जानेंगे। ठीक है कि कृषि मौसम विज्ञान, तो इसमें आपका जो पहला टॉपिक है वो है वायुमंडल, कि वायुमंडल क्या है। तो वायुमंडल क्या है? आकाश में वायु का वह आवरण जो हमारी पृथ्वी को चारों ओर से घेरे हुए है, उसे हम क्या कहते हैं? वायुमंडल कहते हैं। तो वायुमंडल क्या है? आकाश में आकाश में वायु का वह आवरण जो हमारे पृथ्वी को चारों ओर से घेरे हुए है, उसे हम क्या कहते हैं? वायुमंडल कहते हैं। अब ये जो वायुमंडल है, इसकी ऊंचाई लगभग 800 किलोमीटर तक दिया हुआ है वायु का आवरण। ये क्या है? अलग-अलग लेवल के बुक्स में अलग-अलग मिलती है। जैसे आ, अगर आप आगे चल के कॉलेजेस में पढ़ाई करेंगे तो 1600 किलोमीटर तक भी मिलता है। ठीक है, तो आपकी बुक में 800 किलोमीटर तक दिया है, तो 800 किलोमीटर ही आप लोग याद रखेंगे। ठीक है, इसके बाद वायुमंडल को कितने भागों में बांटा गया है? चार भागों में बांटा गया है। तो इसको चार भागों में बांटा गया है, जिसमें से ये जो पृथ्वी है, ये क्या है? मान लीजिए कि ये पृथ्वी का सतह है। ठीक है, तो पृथ्वी के सतह से जो सबसे पहला लेयर है, ठीक है, जिसको हम लोग ट्रोपोस्फेयर बोलते हैं। तो मान लीजिए ये जो है पहला लेयर, ये क्या है? वायुमंडल। और वायुमंडल क्या है? पृथ्वी के चारों ओर का आवरण। तो ये जो पहला आवरण है या फिर लेयर है जो पृथ्वी को चारों ओर से घेरा हुआ है, इसको हम लोग बोलते हैं ट्रोपोस्फेयर। ट्रोपोस्फेयर, ठीक है, पहला क्या है? ट्रोपोस्फेयर है। इसकी ऊंचाई पृथ्वी के सतह से लगभग 12 किलोमीटर तक है। ठीक है, इसके बाद ये जो ट्रोपोस्फेयर है, इसका जो ऊपरी हिस्सा है, इस ऊपरी हिस्से को जहाँ पर ये जा कर के ख़त्म हो जाती है तो या फिर रुक जाती कह सकते हैं, तो इसको हम लोग बोलते हैं ट्रोपोपॉस।
तो पॉज का मतलब क्या होता है? रुकना होता है। तो ये यहाँ पर जाकर ख़त्म हो जा रही है तो इसलिए हम लोग इसके सामने क्या लगा देते हैं? पॉज लगा देते हैं। तो जैसे वीडियो को हम लोग पॉज करते हैं ना, बस वैसे ही पॉज है ये, ठीक है। तो ये जो क्या है, यहाँ पर ख़त्म हो रही है, इसलिए इसको हम लोग ट्रोपोपॉज बोल रहे हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट लेयर है आपका, ये जो है स्ट्रेटोस्फेयर का, ठीक है। जो नेक्स्ट लेयर है वायु का, ठीक है, ये जो है यहाँ से इसकी ऊंचाई हम लोग 12.5 किलोमीटर तक मानते हैं, ठीक है। और इस लेयर को हम लोग बोलते हैं इसको स्ट्रेटोस्फेयर, क्या बोलते हैं इसको? स्ट्रेटोस्फेयर। और स्ट्रेटोस्फेयर का ये जो ऊपरी हिस्सा है, अब जैसे यहाँ पे ट्रोपोस्फेयर था तो ऊपर में आके इसमें पास लग गया, बस वैसे ही इसमें भी क्या लग जाएगा, पास लग जाएगा। तो ये क्या, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, स्ट्रेटोपॉस, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट जो पृथ्वी का जो आवरण है, तीसरा लेयर कह सकते हैं या जो बीच का लेयर है, तो इसीलिए हम लोग इसको हम लोग क्या बोल देते हैं, मीजोस्फेयर, ठीक है। अब ये जो मीजोस्फेयर की इसकी ऊंचाई हम लोग 80 किलोमीटर तक मानते हैं इसको, ठीक है। ये जो तीसरा लेयर है ये क्या है, मीजोस्फेयर, ठीक है। ये क्या है, मीजोस्फेयर है। और तो इसका जो ऊपरी हिस्सा है, इसके ऊपरी हिस्सा को हम लोग क्या बोलेंगे, मीजो पास बोलेंगे, ठीक है। इसके बाद जो सबसे ऊपरी लेयर है और सबसे आखिरी कह सकते हैं, तो इसको हम लोग बोलते हैं थर्मोस्फेयर। अब इसको थर्मोस्फेयर क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये जो स्फेयर है ये बहुत ज़्यादा गर्म होता है, जिसकी वजह से इसको थर्मो मतलब क्या है, गर्म, तो इसको हम लोग बोलते हैं थर्मोस्फेयर। जैसे कि अब इसकी ऊंचाई जो है उसको 120 किलोमीटर तक हम लोग मानते हैं। कितना मानते हैं, 120 किलोमीटर तक ऊंचाई को मानते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से ये क्या हो गया, वायुमंडल में वो जो वायुमंडल को चार अलग-अलग लेयर्स में बांटा गया है, ठीक है। तो लास्ट वाला जो है ये कौन सा है, थर्मोस्फेयर है, थर्मोस्फेयर, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट है वो क्या है, वायुमंडल का घटक। तो वायुमंडल का जो संगठन है कि वायुमंडल में कौन-कौन सी गैस कितनी मात्रा में पाई जाती है, तो मुख्य जो गैस है जो ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है, ठीक है, तो मुख्य जो गैस है उसकी जो प्रतिशत मात्रा है तो पहला जो सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाने वाला गैस है वो है नाइट्रोजन। तो नाइट्रोजन की मात्रा इसमें seventy eight point zero three प्रतिशत होता है। इसके बाद जो है ऑक्सीजन है, ठीक है, तो ऑक्सीजन को हम लोग ओ से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये नाइट्रोजन ऐसे इंटू या फिर ओ टू ऐसे लिख देते हैं, इस रूप में पाया जाता है ये प्रकृति में। तो ये ट्वेंटी वन परसेंट हम लोग लिख देते हैं, पर twenty nine point twenty point nine nine प्रतिशत होता है, तो इसको हम लोग ट्वेंटी वन ही मान लेते हैं, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट है वो है कार्बन डाइऑक्साइड, और कार्बन डाइऑक्साइड होता है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री प्रतिशत, ठीक है। बाकी और जो है इसमें जो आर्गन है, नियॉन है, हीलियम है, अन्य गैस भी है, तो ये बहुत कम मात्रा में होता है, नेग्लिजिबल होता है, ठीक है। तो आपको इतना याद रखना है कि नाइट्रोजन कितना होता है seventy eight point zero three percent, और ऑक्सीजन कितना होता है ट्वेंटी वन परसेंट, और कार्बन डाइऑक्साइड को ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री प्रतिशत पाया जाता है। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। Thank you to watch this video.